Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. आज मैं आपके साथ महाराष्ट्र और साउथ की बहुत ही फेमस चकली की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसके लिए ना तो आपको दाल चावल को भिगोने की जरूरत पड़ेगी, ना घंटों की मेहनत लगेगी। बहुत ही आसानी से एकदम परफेक्ट क्रिस्पी महीनों स्टोर करने वाली चकली की रेसिपी आज बताने वाली हूँ। और ये स्पेशल चकली बनेगी पोहे से, और साथ ही एक स्पेशल मसाला भी मैं ऐड करने वाली हूँ जो चकली के स्वाद को और भी ज्यादा टेस्टी बना देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले चकली बनाने के लिए हम मसाला तैयार करते हैं और मसाला के लिए सबसे पहले हम मूंगफली को भून लेते हैं। तो स्लो आंच पे मूंगफली को अच्छी तरह से इस तरह से थोड़ा गोल्डन हो जाए, बस उतना तक आप भून लीजिए। ये दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से भुन जाएगा। फिर इसको निकाल लीजिए और फिर उसी कढ़ाई में आप चने के दाल को हाफ कप डाल दीजिए। हाफ कप मूंगफली था और हाफ कप ही चने का दाल है। इसको भी हल्का हल्का लाल होने तक आप भून लीजिए और इसे भी निकाल लीजिए। वापस से इसी कढ़ाई को गैस पे चढ़ाइए, आंच स्लो ही रखिएगा और दो टेबल स्पून साबुत जीरा ले लीजिए। इसको भी हल्का आपको भूनना है। और साथ ही आप दस से बारह लाल मिर्च ले लीजिए, तीखी वाली लाल मिर्च होती है ना, वो ले लीजिए, बहुत अच्छा लगता है टेस्ट। और ये थोड़े मैंने कड़ी पत्ते ले लिए हैं, अगर ग्रीन भी रहे कड़ी पत्ता तो कोई बात नहीं, भूनने पे तो ये अच्छा क्रिस्पी हो ही जाएगा। तो सबको आप भून लीजिए और इस तरह से प्लेट में निकाल लीजिए और पाँच मिनट तक इसको ठंडा होने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तो एक एक करके आप मिक्सी के जार में इनको डाल दीजिए। मूंगफली डाला है, इसके बाद चने की दाल हम डाल देंगे और फिर इसी में हम जो लाल मिर्च और जीरा और करी पत्ता हमने भुना है ना, उसको भी हम डाल देंगे और सबको ग्राइंड करके एक स्मूथ पाउडर बना करके रेडी करेंगे। तो ये देखिए हमारा हो गया है पीस करके। और अभी मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि ये कैसा बना हुआ है। हल्का दरदरा रहे तो कोई बात नहीं है, मुंह में आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है खाते टाइम पे। और इसको मैं उसी बाउल में निकाल रही हूँ जिसमें हम आटा लगाने वाले हैं। तो हमने सारा का सारा उसमें डाल दिया है। अब हम पोहा ले रहे हैं। तो ये पूरा पोहा तीन कप के बराबर है, लेकिन मिक्सी का जार छोटा है तो मैं डेढ़ डेढ़ कप करके दो बार में पीसूंगी। तो ये डेढ़ कप मैंने डाल दिया और इसको भी हम पीस करके फाइन पाउडर बना करके रेडी करेंगे। ये देखिए ये मेरा पीस करके हो भी गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि पाउडर कैसा होना चाहिए। अगर ये थोड़ा मोटा भी रहे तो कोई बात नहीं, हम इसको चलनी में हम छान लेंगे। तो हम इसको पहले चलनी चलनी मैंने पहले से ही जो बाउल में हमें डालना है उसके ऊपर रखा हुआ है और ये पूरा पोहा का जो पाउडर बना है उसको मैंने डाल दिया है और इसको इस तरह से हम चाल करके निकाल लिए हैं। मोटा पोर्शन हो तो वो दोबारा आप वापस से इस तरह से चाल सकते हैं। अब इसमें मैं थोड़े मसाले मिलाऊंगी। तो मसाले में मैं काला नमक, वाइट नमक, हल्दी और अमचूर पाउडर डाला है और सब मैंने हाफ हाफ टेबल स्पून डाला है। तो सबको हमने अच्छी तरह से डाल दिया है। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डालेंगे। आ, मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा। तो ये मैंने छोटी वाली चम्मच से एक चम्मच लिया है और अगर बड़ी चम्मच हो तो आधा चम्मच। और इसमें मैं दो से तीन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे। सूखा ही हम इसको पहले मिक्स करेंगे और हल्का सा जैसे मोइन देते हैं ना, वैसे ही इसको सबको मिक्स करना है। एक से दो मिनट में ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। फिर हम इसमें देखिए मैं भूल गई ना तिल डालना, तो दो दो टेबल स्पून आप वाइट वाला जो तिल है ना वो भी डाल दीजिए और इसके बाद उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सारी चीज़ें अब मेरी मिक्स हो गई हैं। अब मैं कुछ भी भूली नहीं हूँ। अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक सेमी टाइट डो बना करके रेडी करूंगी। और ध्यान रखिएगा कि पोहा बहुत ज़्यादा पानी ऑब्जर्व करता है, तो आपको बनाने में, आटा गूंथने में थोड़ा ज़्यादा पानी लगेगा, तो आप उसका टेंशन मत लीजिएगा। और ये देखिए ये डो मेरा लग करके हो गया। अब मैं इसको ढक करके रख देती हूँ आधा घंटा के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। और इसमें मेरे को डेढ़ गिलास पानी लगा है इस गिलास से। आधा घंटा हो गया है और हमारा आटा अच्छी तरह से सेट हो गया होगा। तो चलिए हम लोग चेक करते हैं। ये थोड़ा सा टाइट है, इतना टाइट अगर हम डालेंगे सांचे में तो ये अच्छी तरह से नहीं होगा। तो हमने थोड़ा सा आटा जितना हमें लगेगा एक बार के सांचे में डालने के लिए वो आटा हमने ले लिया है। और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिएगा। और इसको थोड़ा सा नरम कर लेंगे, सॉफ्ट कर लेंगे, जिससे ये बहुत इजीली सांचे में जाए और आराम से निकल जाए। चकली का जो सांचा है ना उसमें से आराम से निकले। तो ये हमने हल्का सा इसको सॉफ्ट कर लिया है। अब हम लोग इसमें से दो पार्ट्स करेंगे। एक इतना बड़ा नहीं जाएगा सांचे में, तो हम दो पार्ट्स करके दो ऐसा बना लेंगे, थोड़ा लंबा करके बना लेंगे जिससे सांचे में डालने में आराम रहे। तो ये देखिए एक मैंने बना के रख दिया है और ये दूसरा हम बना करके रेडी कर लिए हैं। अब चलते हैं हम लोग सांचे में इसको डालने के लिए। पहले हमें सांचे को थोड़ा सा ग्रीस करना पड़ेगा। तो ये हमारा सांचा है, इस तरह का स्टील का सांचा है। इसको हम ब्रश से या हाथ से भी आप हल्का ऑयल, कुकिंग ऑयल कोई सा भी लेकर के आप थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिएगा, चारों तरफ लगा लीजिएगा, जिससे जब हम अंदर में डालेंगे ना डो को तो ये चिपकेगा नहीं, बहुत आराम से निकलता रहेगा। आ, ये मैंने अच्छी तरह से आ, लगा दिया है। अब हम लोग इसको फिट करेंगे। तो सबसे पहले जो स्टार वाला है ना, उस सांचे को हमने पहले डाला है, उसी सांचे से हम चकली बनाना शुरू करेंगे। और इसके बाद हमने जो डो था उसको थोड़ा-थोड़ा करके, एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो पता नहीं चलेगा कि कितना पड़ रहा है, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे। अब हमारा डो डाल करके हो गया। अब इसके ढक्कन को मैं बंद करूंगी। तो ये थोड़ा ढक्कन बंद करने में थोड़ा टाइम लगता है। इसको इस तरह से देखिए, जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ वैसे ही आप इसको बंद कर लीजिए। अगर आपको हमारा चैनल, हमारी रेसिपी पसंद आता है तो लाइक शेयर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए और पास के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे चैनल पे कोई भी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए मेरा सांचा अच्छी तरह से फिट हो गया है। अब ये मैं थोड़ा सा निकाल करके आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से ये निकलेगा। अब चलिए डिजाइन बनाते हैं। चकली का जो डिजाइन होता है ना वो, तो इस तरह से आप धीरे धीरे इसको घुमाते रहिएगा और इस तरह से इसको आप डिजाइन एक बना करके रेडी कर लेंगे। गोल गोल घुमाइएगा, एक दो बार में आप किसी को भी नहीं होता है, आप प्रैक्टिस कीजिए, हो जाएगा। ये देखिए मैंने इतने सारे बना करके एक जगह कर लिए हैं, थोड़े और भी है, मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये मैं पास से दिखा रही हूँ आपको। चलिए अब हम तल के देखते हैं। तो तलने के लिए मैंने तेल अच्छा गरम कर लिया है। पोहा बहुत आंच बर्दाश्त करता है, तो इसे आप हाई फ्लेम में ही तलिएगा। और इस तरह से आप जो चिकना पलटा होता है ना, उससे आप एक एक लेके आइए और इसमें धीरे से आप छोड़ दीजिए तेल में डाल करके। ऐसे ही आप एक बार में कढ़ाई में जितनी आएगी उतनी आप डाल सकते हैं। और इसके लिए कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। मैं सरसों के तेल में तल रही हूँ, आप कोई भी ले सकते हैं। और जब ये थोड़ा सा गोल्डन हो जाए ना तो इसको पलट दीजिए और इस तरह से अलट पलट करके आप इसको सेक लीजिए। ये देखिए एक मेरा हो गया, एक बैच मेरा हो गया है। अब मैं धीरे से सारे निकाल लूंगी और टिश्यू पे निकालिएगा, जिससे बाकी के ऑयल्स भी ऑब्जर्व कर लेगा टिश्यू। और चलिए अब हम सर्व करके देखते हैं कि हमारी चकली बनी कैसी है।
ये देखिए क्रिस्पी क्रंची टेस्टी चकली बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। अभी मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ कि ये कितनी क्रिस्पी बनी हुई है।
और अब मैं पास से आपको दिखाती हूँ ये कैसा है। आवाज़ तो आपने सुना ही है कि कितना क्रिस्पी है ये। और अब आप पास से देखिए, आप पास से इसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही अच्छा बना हुआ है और क्रिस्पी तो है ही ये बहुत ज़्यादा। तो आप कब बना रहे हैं अपने घर पे? इसे बनाइए और सबको खिलाइए, सब बहुत खुश होंगे। इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत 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 दिल से धन्यवाद। Thank you.